हेलो दोस्तो ओलिन वर्ण टीटी चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग नूज आप सभी के लिए निकल कर आ रही है कि बिहार बोड तेंट रिजल्ट दोहजार उननीस का जो रिजल्ट है बहुत जल्द घोशित कर दी जाएगी बिहार बिद्दाले परिच्छा समीथी के अध्यक्ष स्री आनंद किसोर बर्वा ने कहा कि मैट्रिक का रिजल्ट जो है अगले सब्ता हमें जारी कर दी जाएगी जैसा कि दोस्तो जानते हैं कि आज 30 मार्च 2019 को इंटरमीडियेट का रिजल्ट जो है जारी कर दी गई है और वही पे मैट्रिक रिजल्ट को लेकर काम चल रही है और अगले सब्ता में या मैट्रिक 2019 का रिजल्ट जो है जारी कर दी जाएगी ये घोसना जो है बिहार विद्दाले परिक्षा समीती के अध्यक्ष आनंद की स्वर वारा दिया गया है कि बिहार मैट्रिक का रिजल्ट जो है अगले सब्ता हमें जारी कर दी जाएगी वही पे मैट्रिक एक्जाम देने वाले अभियर्थी जो है बिसबरी से इंतिजार कर इनका रिजल्ट झो है कब जारी की जाएगी तो देख सकते हैं कि इंटर्मीडियेट का जो रिजल्ट आचानक जारी की गई है उसी तरह बिहार मैट्रिक का रिजल्ट जो है अचानक यानि की अगले सब्ता में जारी कर दी जाएगी और आप सभी के लिए बहुत-बड़ी breaking news आ रही है कि बिहार विद्दाले परिच्छा समीती के अध्यक्ष जो है आनंद किसोर जी का कहना है कि बिहार विद्दाले परिच्छा समीती metric result जो है एक सब्ता के अंदर में घोसित कर दी जाएगी यानि कि अगले सब्ता में बिहार भिदाले परिच्छा समीती जो है मैट्रिक का रिजल्ट घोसित कर देगी अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले बगले बेल आइकोन है इसको भी दबा दे ताकि जैसे ही रिजल्ट आये जैसे ही उसकी नोटिस मिले आप सभी अपना रिजल्ट जो है देख सके इस बस भाड़ी संख्या में अभियर्थी जो है मैट्रिक का एकजाम दिये है वहीं पे परिक्षा जो है मैट्रिक की जो परिक्षा हुई है 21 फरवरी से लेकर 29 फरवरी के बीच में 1426 केंद्रों पर परिक्षा हुई है और इसका रिजल्ट जो है अगले सब्ता में जारी क तो दोस्तो अगर मैट्री का रिजल्ट आप सबसे पहले देखना चाहते हैं सबसे पहले अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले बगले बेल आइकोन है उसको भी दवा दे और अपने दोस्तों में से सेर कर दे तो पूरे वीडियो को अंतक देखने के ल कर देखने वादिए